नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, इस समय बारिश के बाद या जिन क्षेत्रों में बारिश नहीं हुई है, गन्ना पौधे को देखते हैं तो जैसे जैसे पत्तियाँ ऊपर को जाती हैं, वे मुड़ी हुई सी हैं और पत्ती के ऊपर का भाग लाल भी दिखाई पड़ रहा है। साथ ही ऊपर का जो आखिरी हिस्सा है, जो चोंच सी है, वो सूख गई है और पूरा का पूरा पौधा पीला पीला नज़र आ रहा है और उसमें किसी भी प्रकार की ग्रोथ या गहरा हरापन नज़र नहीं आ रहा है। जैसा कि आप देख भी रहे हैं, ऐसी में टेलरिंग की तो बात ही दूर, फसल को सुरक्षित करना पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। काफ़ी किसानों ने यह समस्या बताई है और पूछ, इस बारे में पूछा भी है और कुछ किसानों ने तो गन्ना पेड़ी में भी यह समस्या बताई है। यह समस्या एकदम से क्यों आई है, क्या इसके कारण है और क्या इसका समाधान है, इसी सब पर आज की वीडियो में चर्चा की जाएगी। मेरे प्यारे किसान भाइयों, यदि अभी तक आपने ए फोर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए किसान भाइयों, मैं बताता हूँ कि इसके कारण क्या बने हैं जिससे कि यह समस्या एकदम से आई है। तो एक तो इसमें सबसे पहले आई है फंगस, और दूसरा इसमें जैसे हम पत्तियों को खोल करके देखते हैं तो इसमें एक तो ब्लैक बग है और दूसरा इसमें मकड़ी भी नज़र आ रही है। तो यहाँ पर कोई आपको यदि जो समस्या मैं बता रहा हूँ, जो पौधा मैं दिखा रहा हूँ, ये भी आपके खेत में है, तो उसमें कंसवा या गन्ने के पौधे के अंदर कोई कीड़ा, ये सब समस्या नहीं है, बल्कि फंगस, मकड़ी और ब्लैक बग, ये तीन चीज़ की समस्या इसमें है। इसी के कारण से गन्ना पौधे की ग्रोथ रुकी हुई है, पत्तियाँ मुड़ी हुई हैं और वो पीला पीला नज़र आ रहा है। किसान भाइयों, ये तो रही एक बात कि किन कारणों से गन्ना पौधे में एकदम से ये समस्या बनी है। अब हमें इसका इलाज करना है, तो इलाज के लिए हमें फंगस को रोकना है, ब्लैक बग और मकड़ी को रोकना है और साथ ही उस पर गहरा हरापन भी लाना है। उसी हिसाब से हमें दवाइयों का भी चुनाव करना है। तो इसमें मैं कई तरह की दवाइयाँ और कई तरह के इलाज बता रहा हूँ। इसमें सबसे पहला है, आप लीजिए क्लोरोपाइरीफोस प्लस साइपरमेथ्रिन 500 सौ एम एल, जिसे आप हमला के नाम से जानते हैं। दूसरा जो लेना है आपको 250 एम एल सल्फर 80 परसेंट डब्ल्यू डी जी, ये आप लिक्विड में भी ले सकते हैं और ये पाउडर में आता है वो भी ले सकते हैं। तीसरी चीज़ जो लेनी है 250 ग्राम कार्बनडाजिम प्लस मैनकोजेम, इन तीनों को मिलाइए और प्रति एकड़ के हिसाब से गन्ना पौधे पर स्प्रे कर दीजिए। अब दूसरा जो चीज़ मैं बता रहा हूँ, अगर आप इसको नहीं करना चाहते तो दूसरा ले लीजिए इसमें मोनोक्रोटोफोस 250 एम एल और 250 एम एल सल्फर, ये आप लिक्विड ले सकते हैं, पाउडर में ले सकते हैं। और तीसरा लीजिए आप 250 ग्राम कार्बनडाजिम प्लस मैनकोजेब, इन तीनों को मिला दीजिए और प्रति एकड़ के हिसाब से गन्ना पौधे पर स्प्रे कर दीजिए। अब इसमें तीसरा भी है, यदि तीसरा करना चाहे तो एक भारत कंपनी का आता है टेबुकोनाजोल 10 परसेंट और सल्फर पैंसठ परसेंट, इनमें दो का कॉम्बिनेशन दिया है, ये बहुत अच्छा है। और इस ये सिस्टमेटिक भी है और कॉन्टैक्ट भी है, यानी कि सिस्टम में जाएगा, ये पहले जड़ में जाएगा और वहाँ पर फंगस है और जो हरापन लाना है वो भी काम करेगा, और कॉन्टैक्ट है यानी कि जो पत्ती पे एकदम से कॉन्टैक्ट में आएगा तो भी ये काम करेगा। तो दो तरीके से ये काम करता है, सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट, तो इसलिए बहुत अच्छा है।
इसका आप प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे कर दीजिए और इसके साथ आपको 500 सौ एम एल क्लोरोपायरीफास भी मिलानी है। और यदि कुछ समस्या ज़्यादा है तो 200 ग्राम कार्टप पाउडर भी प्रति एकड़ के हिसाब से मिला करके चारों को एक साथ में यूज़ करेंगे तो गन्ना पौधे की जो फसल पे फंगस है, ये मकड़ियाँ हैं और ये जो ब्लैक बग है और भी तरह के जो कीट पतंगे जो भी हैं वो सब मर जाएँगे और आपके गन्ना की जो पत्तियाँ हैं वे खुल जाएँगी, उस पर हरापन आएगा और बढ़वार भी तेज़ी के साथ होगी। तो ये आप साधारण से उपाय मैंने बताए हैं, इनका आप यूज़ कीजिए, ये ज़्यादा बड़ी बीमारी या समस्या नहीं है। फिर मिलते हैं ताज़ा अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।